Om Shanti.
Ekvrata artharth- Sada vriti me ‘ek ho. दूसरा, सदा मेरा तो एक, दूसरा ना कोई। ये पक्का व्रत लिया हुआ हो। कई बच्चे एक वर्ता बनने में बड़ी चतुराई करते हैं, बाप को ही मीठी बातें सुनाते कि बाप, शिक्षक, सतगुरु का मुख्य संबंध तो आपके साथ है, लेकिन साकार शरीरधारी होने के कारण, साकारी दुनिया में चलने के कारण कोई साकारी सखा व सखी सहयोग के लिए, सेवा के लिए, राय सलाह के लिए साकार में जरूर चाहिए। साकार शरीर है ना मेरा Baba, आप तो जानते हो, जब तक आत्मा शरीर में है तो कोई तो सहयोगी साथी चाहिए ना Baba. आप तो हमारे हैं ही, आप तो हैं ही। अब साथी चाहिए क्योंकि साकार शरीर है तो बड़ी मीठी ही बातें सुनाते हैं Baba को कि बाप, शिक्षक, सतगुरु, वो तो मुख्य मुख्य संबंध जो है ना वो Baba आपके साथ ही है, बड़ी चतुराई से। लेकिन साकार शरीरधारी होने के कारण, मेरे पास साकार शरीर है ना Baba, के कारण, साकारी दुनिया में चलने के कारण ना Baba, कोई साकारी सखा व सखी सहयोग के लिए है ना, सहयोग तो चाहिए होता है ना Baba. अब सेवा के लिए भी तो कोई चाहिए होता है ना Baba, अकेले कहाँ करेंगे हम सेवा। अगर अकेला कोई करने लगता है ना तब भी देखते हैं दूसरा कौन है साथ में। कार्य छोटा सा होगा फिर भी ढूंढेंगे कोई है कि नहीं है, कोई सहयोग मिल जाए साथ में। पहला संकल्प ये नहीं आता कि मैं कर लूं Baba के साथ में मिलके, ये हो जाएगा। जैसे ही कोई दिखेगा होगा छोटा सा कार्य, आवाज इधर आना बहन जी, इधर आना भाई जी, उसको भी आवाज लगाएंगे, तुम भी कर लो, तुम्हारा भी भाग्य बनेगा। बड़े चतुर होते हैं। कार्य छोटा सा ही है, अगर एकाग्रता से किया जाए तो ज्यादा समय नहीं लग सकता, फिर भी सहयोग चाहिए किसी ना किसी का। सेवा के लिए जाना है, अरे अकेले थोड़ा ही जाएंगे, कोई तो साकार में होना चाहिए ना, और तुम चलेंगे क्या, तो दो चार को इकट्ठा करके ले जाएंगे। कार्य छोटा सा ही था, ऐसा होता है ना, मार्केट जाना होता है किसी ने तो क्या कहते हैं, तो तुम चलोगे क्या? तो साथ में एक साथी ले लेते हैं। खुद भी जा सकते हैं पर नहीं, सहयोगी साथी, अरे सामान ज्यादा हो गया उठाएगा कौन, इसको साथ ले ही लेते हैं, दो चार इसका हो जाएगा, दो चार अपना तो उठा लेंगे। Baba के साथ नहीं, Baba तो साथ है ही अपने, Baba का क्या कहना। कोई तो राय सलाह करने के लिए चाहिए होता है ना। अब दो चीजों में कंफ्यूजन हो जाए, वो निकालेगा कौन चीज। थोड़ी सी भी सेवा होगी तो सहयोग किसी का चाहिए, सेवा के लिए भी साथी चाहिए, राय सलाह करने के लिए भी साकार में जरूर चाहिए, क्योंकि बाप तो निराकार और आकार है, इसीलिए सेवा साथी है और तो कुछ नहीं है। क्योंकि निराकारी आकारी मिलन मनाने के लिए स्वयं को भी आकारी निराकारी स्थिति में स्थित होना पड़ता है। अगर आपने Baba से मिलन मनाना है तो जैसा Baba है वैसा आपको अनुभव करना पड़ेगा, आपको भी अपने आप को निराकारी और आकारी स्वरूप में स्थित करना पड़ेगा। ये थोड़ा मुश्किल लगता है, भाई कभी कभी मुश्किल लगता है, इसलिए समय के लिए साकार साथी चाहिए। तो ऐसे बड़ी चतुराई से साथी भी ढूंढ लेते हैं और कहते हैं Baba तो साथ है ही।
ओम शांति।